हेलो फ्रेंग्स मैं अभी लाशा आज कोशंबी रायता बनाने वाली हूँ इससे आप डाल रोटी के साथ लंच में बना सकते हैं एक डोंगे में एक कप दही लें दो तीन चमच अनार के दाने डालें बारी कटा हुआ खीरा डालें दो से तीन चमच डालें आदा कप करीब गाजर कसी भी डालें गाजर कस के डालें तो अच्छा है बारी कटा हुआ हरा धनिया डालें दो चमच दो से तीन चमच बारी कटे हुए टमाटर डालें सबको दही के साथ अच्छे से मिलाएं मिक्स करें एक चमच चीनी डालें एक चमच कटी हुई हरी मिर्च डालें बारी काटे हरी मिर्च आदा चमच भुना जीरा पाउडर डालें आदे से कम लाल नमक डालें और सफेद नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें सबको अच्छी तरह मिलाएं तड़का पैन में एक चमच तेल गरम करके जीरा और राई आधा आधा चमच डालें एक चुटकी हींग डालें गैस बंद करके तड़का बाहर निकालें और उसमें एक चुथाई चमच लाल मिर्सी पाउडर डालें अब तड़के को चमच से राईते की ऊपर गार्निश करें सबको मिक्स कर दें और अब आपका को